मी का भहुश्य वक्ता की पुस्तक अध्याय तीन और मैंने कहा हे याकुब के प्रधानों हे इस्रायल के घरानने के न्याययों सुनों क्या न्याय का भेद जानना तुम्हारा काम नहीं तुम तो भलाई से बैर और बुराई से प्रिति रखते हो मानो तुम लोगों पर से उनकी खाल और उनकी हड़ियों पर से उनका मास उधेड लेते हो। बरन, तुम मेरे लोगों का मास खा भी लेते, और उनकी खाल उधेरते हो, तुम उनकी हड्डियों को हंडी में पकाने के लिए तोड़ दालते हो, और उनका मास हंडे में पकाने के लिए टुकड़े टुकड़े करते हो, वे उस समय यहवा की दोवाही देंगे, परन्तु वह उनकी न सुनेगा, बरन उस समय उनके बुरे कामों के कारण उनसे मुह फेर लेगा। यहोवा का यह वचन है कि जो भविश्वक्ता मेरी प्रजा को भटका देते और अपने दातों से काट कर शांती शांती पुकारते हैं और जो कोई उनके मुह में कुछ नहीं देता उसके व कि तुम को दर्शन न मिलेगा, और तुम ऐसे अंधकार में पढ़ोगे कि भावी न कह सकोगे, और भविश्वक्ताओं के लिए सुरिय अस्त होगा, और दिन रहते रहते अंध्यारा हो जाएगा, और दर्शी लजित होंगे, और भावी कहने वालों के मुह काले होंगे, औ अपने ओठों को ढापेंगे कि यहोवा की ओर से उत्तर नहीं मिलता, परंतु मैं तो यहोवा की आत्मा से शक्ती, न्याय और पराक्रम पाकर परिपुर्ण हूँ, कि मैं याकुब को उसका अपराद और इस्रायल को उसका पाप जता सकूँ, हे याकुब के घराने के इहा बात सुनो, वे तो सियोन को हत्या करके और यरिशलेम को कोतिलता करके दूर करते हैं, उसके प्रधान घूस ले लेकर विचार करते, और याजक दाम ले लेकर व्यवस्ता देते हैं, और भविश्य वक्ता रूपए के लिए भावी कहते हैं, तो भी वे यहा कहकर हुआ हमारे बीच में तो है, इसलिए कोई पत्ती हम पर न आएगी, इस कारण तुम्हारे हेतु सियोन जोत कर खेत बनाये जाएगा, और यरुश्लेम डिह ही डिह हो जाएगा, और जिस परवत पर भवन बना है, वह वन के उचे स्थान सा हो जाएगा.